नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बहुत ही अच्छी खबर लाया हूँ मैं आप लोगों के लिए। जी हाँ, और ये है जो खबर है आंगनबाड़ी वर्कर्स के लिए बहुत ही अच्छी खबर है और समग्र शिक्षा अभियान दो न्यूज़ है मेरे पास झारखंड सरकार की तरफ से, और ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। हम लोग चलिए इस न्यूज़ को देखते हैं, चैनल पर वीडियो में बने रहें आप लोग। और यह जो न्यूज़ है दोस्तों, कैबिनेट मीटिंग में लिया गया यह फैसला है। जी हाँ, देखिए, रघुवर सरकार ने खोला खजाना, आंगनवाड़ी वर्कर्स का मानदेय बढ़ा, शहरी निकाय कर्मियों का सातवां वेतन बढ़े और झारखंड कैबिनेट के फैसले। इस तरह का न्यूज़ आ रहा है। हम लोग देखते हैं कि आंगनबाड़ी का जो बढ़ा गया है वेतन, कितना बढ़ा गया है जानते हैं हम लोग। राज्य कैबिनेट ने आंगनबाड़ी सेविका, लघु आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका को तोहफा देते हुए उनके मानदेय में वृद्धि का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री रघुवर दास की अध्यक्षता में बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक प्रस्ताव पर मुहर लगाई। आंगनबाड़ी सेविका और लघु सेविका मानदेय में 500 से देखिए 500 500 रुपये में वृद्धि की गई है, जबकि आंगनबाड़ी सहायिका का मानदेय 250 रुपया बढ़ाया गया है। और इसी के साथ जो है टोटल इसके साथ राज्य कैबिनेट ने शहरी निकाय के कर्मियों को सातवें वेतन का लाभ देने सहित 12 प्रस्ताव पर मुहर लगाई। मानदेय में वृद्धि बाद आंगनबाड़ी सेविका का मानदेय देखिए चौंसठ सौ रुपये हो गया है और लघु आंगनबाड़ी सेविका का मानदेय सैंतालीस सौ रुपये हो गया है और सहायिका का मानदेय जो है बत्तीस सौ रुपये हो गया है, हो जाएगा। इस तरह करके न्यूज आ रहा है। और राज्य कैबिनेट ने इस फैसले का लाभ पैंतीस हज़ार आठ सौ इक्यासी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को मिलेगा। चलिए अगला न्यूज़ जो आ रहा है झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की तरफ से आ रहा है। समग्र शिक्षा अभियान सैंतालीस प्रखंड में नहीं है बीपीओ और चौवन में एक से अधिक। देखिए यह जो है रांची से न्यूज आ रहा है। ये समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्य कर रहे प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारियों यानी बीपीओ के पदस्थापन में एक रूपता नहीं है। किसी प्रखंड में एक भी बीपीओ नहीं है तो किसी प्रखंड में एक से अधिक है। जिलों से मंगा मंगाई गई रिपोर्ट की समीक्षा में यह बात सामने आई है कि राज्य के सैंतालीस प्रखंड में एक भी बीपीओ पदस्थापित नहीं है। दूसरी तरफ चौवन प्रखंड में ऐसी जहां दो दो बीपीओ कार्यरत हैं। इससे स्कूल व शिक्षा योजना की सही तरीका से मॉनिटरिंग नहीं हो पाती है। तो ये दो न्यूज़ थे दोस्तों, और इसमें इस न्यूज़ में थोड़ा और आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने इस समस्या के समाधान के लिए बीपीओ को रेशनलाइज का ज़रूरत के अनुसार पद स्थापित करने का निर्णय लिया। दोनों श्रेणी के प्रखंडों की सूची जारी करते हुए कार्यरत बीपीओ के से अपने पद स्थापन को लेकर ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। इसमें उनसे प्राथमिकता की मांग की गई है, वे किस प्रखंड में पदस्थापित होने चाहते हैं। तो ये दो न्यूज़ थे दोस्तों। हमारे चैनल में न्यूज़ पाने के लिए झारखंड के कोई भी न्यूज़ हो, आपका इम्पोर्टेंट न्यूज़ आपके पास जल्द ही पहुंच जाएंगे। सबसे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और लाइक ज़रूर करें वीडियो को। धन्यवाद।